जैसे कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि हमारे चैनल पे कोई भी आईटीआई संबंधित जानकारी आती है, आईटीआई संबंधित कोई भी वैकेंसी आती है या अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी आती है तो आपको इन्फॉर्मेशन जरूर दूंगा। तो फाइनल दोस्तों यहाँ पर आईटीआई वालों के लिए एक नई वैकेंसी आ चुकी है वेस्ट सेंट्रल रेलवे की तरफ से। अभी हाल ही में इसका नोटिफिकेशन भेजा गया है, जो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी देने वाला हूँ। कौन कौन से लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, क्या इसकी योग्यता है, सारी जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ इस वीडियो के माध्यम से। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और यदि आप चैनल पर नए होंगे तो नीचे आपको एक रेड कलर का बटन दिख रहा होगा सब्सक्राइब वाला, उसको दबाकर बगल में घंटी वाला आइकन को दबाकर और नोटिफिकेशन पे क्लिक कीजिएगा। यहाँ पर दोस्तों थोड़ा सा आप नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है किन किन ट्रेडों के लिए आपकी वैकेंसी निकल के आ रही है। तो ये आपका सबसे पहले मेंशन किया गया इलेक्ट्रीशियन, उसके बाद फिटर है, वेल्डर है, पेंटर जनरल है, मेसन है, कारपेंटर है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, प्लम्बर है और फोर्जर एंड हिंड ट्रीटर है। इसके बाद वायरमैन है, इसके बाद computer operator and programming assistant है, मशीनिस्ट है, टर्नर है, लैब असिस्टेंट है और भी यहाँ पर आपको बहुत सारी वैकेंसी देखने को मिल जाती है। जिसमें टोटल वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पर टोटल वैकेंसी जो काउंट किया गया है वो सात सौ सोलह यहाँ पर काउंट किया गया है, जैसे कि आप यहाँ पर देख भी सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर बात करते हैं कि कौन कौन से लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। तो यदि आप आईटीआई पास हैं, यदि इन ट्रेडों से यदि आपने आईटीआई कंप्लीट कर लिया तो आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। बशर्ते आप ध्यान रखिएगा आईटीआई के साथ साथ आपका दसवीं पास होना चाहिए और इसमें आपका आठवीं पास पे नहीं निकल कर बहुत सारी वैकेंसी ऐसी भी निकल के आती है कि यदि आप आठवीं पास है और आईटीआई कंप्लीट कर ले तो भी फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, लेकिन इसमें आपको ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा। ये फाइनली आज के यहाँ पर नोटिफिकेशन भेजा गया है। और यहाँ पर बात करते हैं कि इसमें आयु सीमा क्या मांगी गई है और इसकी जनरल कंडीशन क्या है। तो सबसे पहले यहाँ पर आप आयु सीमा इसकी देख सकते हैं। इसमें जो आपका जानकारी रखी गई, उम्मीदवार की आयु सीमा एक चार दो हज़ार इक्कीस को न्यूनतम पंद्रह होनी चाहिए तथा चौबीस वर्ष पूरी नहीं होनी चाहिए। कहने का मतलब ये है कि यदि आपकी उम्र पंद्रह से चौबीस ईयर है तो आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, अन्यथा आप फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएंगे। इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा। इसके बाद यहाँ पर छूट की बात करते हैं तो इसमें उम्र की छूट रखी गई है। यदि आप यहाँ पर एस सी एस टी के अंतर्गत आते हैं तो आपको पाँच ईयर है और यदि आप यहाँ पर आते हैं जनरल के अंतर्गत तो यहाँ पर आपको तीन ईयर की छूट भी देखने को मिल जाती है। बाकी यहाँ पर योग्यता की बात करें तो मैंने आपको पहले ही बता दिया कि इसमें आपका आईटीआई कंप्लीट होना चाहिए। वैसे आप यहाँ पर देख भी सकते हैं, जैसे यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है उम्मीदवार को मान्यता प्राप्त संस्थान से दसवीं परीक्षा उत्तीर्ण या उनके समकक्ष परीक्षा टेन प्लस टू परीक्षा प्रणाली न्यूनतम पचास परसेंट अंकों उत्तीर्ण होनी चाहिए और सभी में उम्मीदवार एनसीबीटी या एससीवीटी से मान्यता प्राप्त प्रौद्योगिक संस्थान से संबंधित ट्रेडों में आईटीआई टेन प्लस टू होना अनिवार्य है। आवेदन की तिथि को निर्धारित योग्यता होना चाहिए और प्रशिक्षण जो परीक्षा परिणाम हो गए वो वाले उम्मीदवार को पात्र नहीं है। मतलब यहाँ पर कहने का मतलब ये कि जो कि अपेयरिंग वाले चले उनको यहाँ पर कोई भी फॉर्म भरने की जरूरत नहीं है, उसमें कोई भी उनकी अनिवार्यता नहीं रखी गई है। बाकी जो लोग आईटीआई रख यहाँ पर कर चुके हैं वो लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। और ध्यान रखिएगा आपको यहाँ पर पचास परसेंट मार्क आपका हाई स्कूल में होना चाहिए और आईटीआई चाहे आपने एनसीबीटी से किया या एससीवीटी से है, कोई फर्क नहीं पड़ता है, आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। बात करते हैं कि ये जो आपका फॉर्म है कब तक भरा जाने वाला है, तो थोड़ा सा आप नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा कि ये जो आपका फॉर्म है कब से कब तक भरा जाने वाला है, क्योंकि यहाँ पर अंतिम तिथि के बारे में यहाँ पर साफ जानकारी रखी गई, आप इसको पढ़ सकते हैं, जिसमें साफ साफ लिखा गया कि ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि तीस चार दो हज़ार इक्कीस जो कि समय यहाँ पर रखा गया रात को यहाँ पर बारह बजे तक ही आपका फॉर्म भरा जाएगा। तो जो लोग फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं तीस चार दो हज़ार इक्कीस अर्थात तीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस तक ही आपका फॉर्म भरा जाएगा, आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और यदि आपको किसी अदर जानकारी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आपको जानकारी दे दूंगा। बाकी उसके बाद यहाँ पर फीस की बात करते हैं, कितना इसमें फीस लगेगा फॉर्म भरते समय। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें साफ साफ लिखा गया है कि आवेदन तथा बुलावा पात्र निर्धारित का फॉर्मेट में निर्धारित शुल्क एवं दस्तावेजों के साथ भरें। ऑनलाइन आवेदन शुल्क के रूप में सौ रुपये और पोर्टल शुल्क आपका सत्तर रुपये दे, जीएसटी का भुगतान करना होगा। और यहाँ पर और भी बहुत सारी यहाँ पर जानकारी रखी। कहने का मतलब ये यहाँ पर आपको जो फीस लगेगा वो आपका सौ रुपये लगेगा। यदि आप एस सी एस टी के अंतर्गत आते हैं तो आपको कोई भी फीस देने की जरूरत नहीं, क्योंकि कोई भी फीस नहीं रखा गया एस सी एस टी वालों के लिए। बाकी और भी कोई जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, आपको जानकारी मिल जाएगी। फिलहाल दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।